नमस्कार साथियों, GS Online में हम लोग Indian Geography को समराइज़ कर रहे थे दृष्टि क्विक बुक से। तो आज हम लोग देखेंगे एल्यूमिनियम प्लांट्स, जो एल्यूमिनियम इंडस्ट्री है, क्योंकि इसके पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था और उसको हमने देखा कि मैप के ज़रिए भी समझने की कोशिश करी और यहाँ से कैसे क्वेश्चंस आते हैं उनको भी हमने देखा। तो इसके बाद जो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण उद्योग आता है वो है एल्यूमिनियम का। किसका है? एल्यूमिनियम का। तो इसलिए ये पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। दरअसल ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत पूछा जाता है और थोड़ा कन्फ्यूज़न भरा होता है। तो मैंने सोचा कि आज इसके लिए एक छोटा सा वीडियो बनाऊँ और अलग से बनाऊँ ताकि आपका एक क्वेश्चन यहाँ से सिक्योर, सिक्योर हो पाए। इंडस्ट्री का जो चैप्टर है, मैं चाहूँ तो एक दिन में पूरा आपको समराइज़ करके ख़त्म कर दूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अगर एक एक छोटे छोटे टॉपिक दूंगा तो कन्फ्यूज़न नहीं होगा, याद होगा। तो क्योंकि इंडस्ट्री से गलत बहुत होता है, मैं आपसे पहले ही कहता हूँ, याद भी नहीं होता, फैक्ट बहुत होता है। तो आइए शुरू करते हैं। एल्यूमिनियम इंडस्ट्री में क्या समझना है, तो ये तो बता दिया कि आयरन एंड स्टील के बाद दूसरा सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है और एल्यूमिनियम उत्पादन में भारत जो है आत्मनिर्भर है। तो ऐसे मामले में भी हमें जानना चाहिए कौन-कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जिनका स्थानीकरण हुआ है। तो इसमें कई नाम आपको मिलेंगे, जैसे हिंडाल्को है, बालको है, नालको है, इंडाल है, मालको है। तो कई ऐसे नाम हैं ना, इनके पूछे जाते हैं एक्चुअली लोकेशन को लेके कहाँ पे हैं। तो थोड़ा इसको मैप पर देख लेते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपका हिंडाल्को, ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना में आया था और आपको मैप पर दिख रहा होगा ये रेणुकूट। रेणुकूट कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, आपके सोनभद्र में। तो सोनभद्र उत्तर प्रदेश में है, यूपी के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, बिहार से लगा हुआ है, एमपी से भी थोड़ा लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है तीनों यूपीएससी के लिए। हमारे स्टूडेंट्स मैक्सिमम इसी से मुझे लगता है बिलोंग करते हैं। अगर आप कहीं और से भी हैं तो कमेंट करें। तो इसमें हिंडाल्को कहाँ पर है, लोकेशन पे हम लोग सबसे पहले बात करेंगे। रेणुकूट यानी कि सोनभद्र में है, रेणुकूट उत्तर प्रदेश में है हिंडाल्को। ये अब इसको बॉक्साइट की प्राप्ति कहाँ से होगी, तो बॉक्साइट कहाँ कहाँ पे होता है ये हम लोग मैप पे ज़रूर देखेंगे, अभी वो भी देखेंगे कि इनको बॉक्साइट, क्योंकि इसका जो प्रमुख कच्चा माल है वो बॉक्साइट से ही बनता है। तो जहाँ जहाँ बॉक्साइट अवेलेबल होगा जनरली वहाँ पे ये होंगे, है ना। तो हिंडाल्को को बॉक्साइट जो मिलती है वो झारखंड के लोहरदगा से मिलती है। तो अभी मैं आपको मैप पर दिखाऊंगा कि ये झारखंड स्टेट है आपका। आपको दरअसल ये मैप थोड़ा धूमिल दिख रहा हो क्योंकि ये इमेज थोड़ी ब्लर हो गई है, तो मेरे वीडियो में ये, लेकिन मैं आपको मार्क कर दे रहा हूँ, मैप तो आपको समझ में आ रहा होगा लगभग झारखंड का मैप। तो यहाँ पर आपका है लोहरदगा, तो लोहरदगा में बॉक्साइट की प्राप्ति होती है। यहाँ रांची पलामू ज़िले हैं, उड़ीसा छत्तीसगढ़ राज्य में भी हैं कुछ, तो वहाँ से रेणुकूट यानी कि हिंडाल्को संयंत्र को बॉक्साइट की प्राप्ति हो जाती है। इसका डिटेल भी पढ़ेंगे अभी बुक में, पहले हम लोग लोकेशन देख लेते हैं।
अगला है बालको। बालको कहाँ है? बालको आपको मैप पर दिख रहा होगा और मुझे लगता है कि आपको मैप भी समझ में आ रहा होगा। ये रहा आपका बालको, और बालको है ये आपका छत्तीसगढ़ का मैप है। तो छत्तीसगढ़ के कोरबा में है आपका बालको। तो ये जो बालको है कोरबा छत्तीसगढ़ में भी है, रत्नागिरी महाराष्ट्र में भी है, महाराष्ट्र इसका पड़ोसी है। तो यहाँ दोनों जगह है, अमरकंटक पहाड़ी क्षेत्र से है और महाराष्ट्र क्षेत्र से इसको बॉक्साइट वगैरह मिलता है, बालको है। तो बालको याद रहना चाहिए कहाँ है, छत्तीसगढ़ महाराष्ट्र में। रेणुकूट और जो आपका हिंडाल्को था वो कहाँ है, उत्तर प्रदेश में। तो हो गया आपका दो, हिंडाल्को बालको। तीसरा कौन सा है याद कर लीजिए, नालको। नालको कहाँ है? तो नालको के भी दो हैं आपके। तो नालको का एक है दामनजोड़ी कोरापुट में और एक है अंगुल में। तो अंगुल वाला यहाँ मैप पर शो किया गया, कोरापुट भी यही है। तो आपका नालको जो है ये आपके कहाँ पड़ गया, ओडिशा में। तो मैप से याद रहेगा कि नालको कहाँ पे है, ओडिशा। तो तीन याद कर लीजिए, रिवाइज कर दे रहा हूँ। हिंडाल्को, हिंडाल्को है आपका उत्तर प्रदेश में, बालको छत्तीसगढ़ महाराष्ट्र में, इसके बाद नालको आपका उड़ीसा में, यानी कि अंगुल है और कोरापुट है। ठीक है, याद रहेगा। तो चलिए इनका अलग अलग याद भी रखेंगे। रेणुकूट में हिंडाल्को, कोरबा छत्तीसगढ़ में बालको, अंगुल और कोरापुट में नालको, और जो आपका कोरबा है और रत्नागिरी है वहाँ पर बालको। ठीक है, आइए अगला देखते हैं मालको। मालको कहाँ पर है? तो मा, मालको अभी इन सबके फुल फॉर्म भी बताऊंगा, पूरा डिटेल पढ़ाऊंगा बुक में, है ना। मद्रा जो मद्रास एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड है तो इनका भी बताऊंगा, कंफ्यूज मत होइए, पहले मैप पर देख लीजिए, फिर अभी आपको याद आता चलेगा। मालको कहाँ पे है? तो मालको जो है ये है आपके मेत्तूर। मेत्तूर कहाँ है? तमिलनाडु में। तो मालको जो है आपका तमिलनाडु में है, इटली के सहयोग से स्थापित हुआ था ये। इसको बॉक्साइट वगैरह सेवराई की पहाड़ियों से मिलता है। इसके बाद एंडाल के दो हैं, देखिए, एक अलप्पुरम केरल में है और एक हीराकुंड उड़ीसा में है, तो आपका एंडाल हो गया। तो ये आपके प्रमुख हैं, इनको मैच the following करके क्वेश्चन आता है जिसको हमने मैप पर देख लिया। ठीक है, अब थोड़ा सा और देखेंगे बॉक्साइट कहाँ कहाँ मिलता है। हमें सारा तो नहीं याद हो पाएगा कि बॉक्साइट कहाँ कहाँ मिलता है, ये आपका बॉक्साइट माइंस का है ना। तो बॉक्साइट माइंस अगर मैं पता होंगी तो हमें एक आइडिया होगा कि बॉक्साइट एक्चुअली पाया कहाँ कहाँ जाता है। तो बॉक्साइट का जो क्षेत्र है आप देखें तो ये क्षेत्र रहा आपका बॉक्साइट का। तीन प्रमुख क्षेत्र हैं आपके इंडिया में बॉक्साइट के, है ना। जो मैं लोहरदगा की बात कर रहा था, देखिए लोहरदगा है। जो आपके कोरापुट की बात कर रहा था, देखिए कोरापुट है। आपके रत्नागिरी क्षेत्र में देखिए यहाँ पर भी बॉक्साइट बॉक्साइट पाया जा रहा है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि जिन क्षेत्रों में बॉक्साइट अवेलेबल है वहाँ पर इनके संयंत्र लगे हुए हैं, है ना। तो बॉक्साइट का एक मैप मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि कहाँ पर बॉक्साइट है। आइए अब इसकी डिटेल पढ़ते हैं, इसको समराइज़ करते हैं, जो आपका एल्यूमिनियम इंडस्ट्री है यहाँ से, जो हमारे बुक में दिया गया है। तो एल्यूमिनियम इंडस्ट्री जो है वो लौह इस्पात उद्योग के पास दूसरा सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है और इसमें भारत जो है आत्मनिर्भर राष्ट्र है।
ये क्या होते हैं, इनकी खास बात क्या होती है, ये विद्युत उत्पादन संयंत्रों के समीप स्थापित किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हाई एनर्जी चाहिए होती है, तो इसीलिए ये बहुत दूर जहाँ इनके बिजली उत्पादन संयंत्र हैं वहीं पर इनकी स्थापना की जाती है। तो एक क्वेश्चन आपका ये भी बन गया कि कोयला और लौह अयस्क के समीप कौन से रहते थे, तो जनरली आपके रहते थे लौह इस्पात। और जो विद्युत उत्पादन उत्पादन संयंत्रों के समीप रहते हैं वो कौन से, एल्यूमिनियम उद्योग। अब इसका स्थापना का विकास से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो एक ये है आपके एल्यूमिनियम इंडस्ट्री का डेवलपमेंट का ये पार्ट है पूरा, इसको थोड़ा सा समझते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं, मैं इसको जूम इन कर दे रहा। अब भारत में इसकी शुरुआत कैसे होती है, तो भारत में एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना का क्रम जो होता है वो उन्नीस सौ सैंतीस में शुरू होता है। जेके नगर पश्चिम बंगाल में एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के नाम से इसकी स्थापना होती है। कब? उन्नीस सौ सैंतीस में। कहाँ पर? जेके नगर पश्चिम बंगाल में। फिर द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान देखा जाए, ये तो आज़ादी के पहले की बात हो गई। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हीराकुंड ओडिशा में और रेणुकूट उत्तर प्रदेश में। रेणुकूट में कौन सा था, अब याद आ गया ना मैप देख करके, हिंडाल्को याद ऐसे ही आ जाएगा। तो हीराकुंड ओडिशा में जो आपका इंडाल दिख रहा था, तो हीराकुंड ओडिशा, रेणुकूट उत्तर प्रदेश में दो नवीन संयंत्रों की स्थापना की गई। तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान मेटूर तमिलनाडु, मेटूर याद आया, कौन सा था? मालको। <laughs> मैंने कहा था कि एक बार मैप देख लीजिए आपको याद आ जाएगा। और चौथी पंचवर्षीय योजना के समय कर्नाटक के बेलगाम में नवीन एल्यूमिनियम संयंत्रों की स्थापना की गई। तो ये रहा आपका एक विकास से संबंधित कि आपकी पंचवर्षीय योजनाओं में कौन-कौन से स्थापित किए गए हैं। अब आइए एक एक पर चर्चा करेंगे जिन पर हमने अभी पढ़ा। अब हिंडाल्को की लोकेशन आपको अच्छे से पता चल गई होगी कि हिंडाल्को कहाँ पर है। इसके बारे में हमें दो तीन बातें केवल जाननी है, ज़्यादा डिटेल नहीं लेंगे, जितना इसमें दिया गया है सफिशिएंट दिया गया। पहली बात हम लोग ध्यान रखेंगे कि क्या कोई ऐसा देश है जिसने इनकी स्थापना में सहयोग किया है, वो याद रखेंगे। दूसरा, अगर दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट है, इनका कोई बॉक्साइट क्षेत्र है, कहाँ से बॉक्साइट मिल रहा है, तो वो देखेंगे। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट देखेंगे कि इनकी लोकेशन कहाँ पे है। और चौथी बात अगर हमें याद रखनी है तो क्योंकि ये विद्युत संयंत्रों के पास में है तो इनको बिजली की सप्लाई कौन कर रहा है, ठीक है। अगर ये हमें मिल जाएगा तो थोड़ा सा हमें आइडिया लग जाएगा। तो इनसे इतने ही क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बुक में सफिशिएंट दिया हुआ है। तो हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी जो आपकी हिंडाल्को है, इसी का ये शॉर्ट फॉर्म है। तो ये आपके कहाँ पर है, अब मैप पर मैंने दिखा दिया तो आपको इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। आपको याद हो गया होगा कि जो हिंडाल्को है वो रेणुकूट सोनभद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसको बॉक्साइट की प्राप्ति कहाँ से होती है? अब क्या ये भूलेगा झारखंड का लोहरदगा? नहीं, रांची, पलामू जिलों तथा ओडिशा व छत्तीसगढ़ राज्यों से होती है। इसकी खास बात क्या है, तो ये दूसरी पंचवर्षीय योजना में संयुक्त राज्य अमेरिका के सहयोग से इसको स्थापित किया गया था। ये दिया भी है, सहयोगी देश कौन सा था? संयुक्त राज्य अमेरिका। और कब ये थी? तो दूसरी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में।
अब इसको ऊर्जा की प्राप्ति कहाँ से होती है, बिजली कहाँ से मिलती है? तो मत भूलिए कि आपके वहीं सोनभद्र में ही कौन सी परियोजना है, रिहंद। रिहंद जल विद्युत परियोजना है। तो आपको ने अगर मैप देखा हुआ है तो कभी भी यहाँ दूसरी जल विद्युत परियोजना आप नहीं लगाएंगे, क्योंकि आपको आइडिया हो गया कि अब हमें जो मिलेगा बॉक्साइट वो झारखंड से मिलेगा, उड़ीसा से मिलेगा, छत्तीसगढ़ मिलेगा, तो आपका आंसर जो आपका नियरली करेक्ट है वहीं पे जाएगा। ठीक है, अगर आपको मान ली लोहरदगा ना भी याद रहा तो आपको स्टेट एटलीस्ट याद रहेगा, और जो रिहंद है ये भी नहीं गलत करेंगे आप। और दो तीन बातें याद रखनी है कि यूएसए से, यूएसए का सहयोगी देश है और द्वितीय पंचवर्षीय योजना में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, इतना याद हो गया। और इस तरीके से अगर हम लोग पढ़ेंगे तो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो आसानी से हल हो जाएंगे। दूसरा हम लोगों ने देखा था बालको। बालको मैंने आपसे कहा था ना, छत्तीसगढ़ के मैप पर दिखाया था, अभी दोबारा कहीं तो दिखा दूँ। चलिए कुछ तो माइंड में रहना चाहिए, इसका स्क्रीनशॉट लेके दोबारा जाके देखिएगा। भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, तो इसी का शॉर्ट फॉर्म हो गया बालको। अब ये है कहाँ पर? तो कोरबा छत्तीसगढ़ में, रत्नागिरी महाराष्ट्र में। अब दो बातें प्रमुख इनमें हैं, बॉक्साइट कहाँ से मिलता है, ऊर्जा की प्राप्ति कहाँ से होती है। अगर दो बातें हमें पता चल जाएंगी तो हमारे क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। चूँकि छत्तीसगढ़ में है, अमरकंटक की पहाड़ी से इसको बॉक्साइट मिलता है, रत्नागिरी में है तो महाराष्ट्र के क्षेत्र से, जो वहाँ को कुछ क्षेत्र आपको दिखाए थे, अब खाने नहीं याद करने की बहुत ज़रूरत है, तो उन क्षेत्रों से इनको बॉक्साइट की प्राप्ति हो जाती है, वहाँ पर अवेलेबल है। ऊर्जा की जो प्राप्ति होती है इसको एनटीपीसी वहाँ जो पास में है उसके जरिए प्राप्ति हो जाती है, और इसको जो है कोयना जल विद्युत परियोजना आपकी है सतारा महाराष्ट्र में, उससे जल विद्युत की सप्लाई हो जाती है, हाइड्रोइलेक्ट्रिसिटी। तो ये दोनों इसके इंपॉर्टेंट रहे। सबसे इंपॉर्टेंट इनका क्या है कि जो बालको है वो कहाँ पर है, कोरबा छत्तीसगढ़, रत्नागिरी महाराष्ट्र, याद रहेगा। चलिए अगला देखते हैं, national aluminium company limited NALCO. क्या नालको मैप पर याद आ रहा है जो मैंने आपको दिखाया? तो बिल्कुल आपको याद आ रहा होगा कि अंगुल में मैप आपने देखा था, दामनजोड़ी कोरापुट मैंने आपको बताया था। तो दो आपके कारखाने हैं ये, इनको बॉक्साइट कहाँ से मिलेगा? तो बगल में ही कोरापुट था, ये मैंने आपको दिखाया था। और अंगुल जो ओडिशा है ये इसको कहाँ से मिलेगा? तो महानदी घाटी से कोयला मिलता है, ब्राह्मणी नदी से जल की प्राप्ति होती है। ठीक है, वहीं पर हीराकुंड जल विद्युत परियोजना है, उससे इनको बिजली मिल जाएगी। अब इसका सहयोगी देश याद रखना है कि नालको का जो सहयोगी देश है वो कौन सा है? फ्रांस है। जो हिंडाल्को था उसका यूएसए, जो आपका नालको है वो फ्रांस। अब आइए तीसरा देखते हैं इंपॉर्टेंट, चौथा Madras aluminium company limited Malco. Malco क्या है? तो तीसरी पंचवर्षीय योजना भी हमने पढ़ा ही था। ये मेटूर तमिलनाडु में है, मैप पर याद आ रहा होगा। अब यहीं पर जल विद्युत मेटूर परियोजना है तो वहाँ से मिल जाती है, और बॉक्साइट इसको सेवराई की पहाड़ी से प्राप्त होता है। इसका जो सहयोगी देश है वो कौन सा है? इटली। और ये थर्ड जो फाइव ईयर प्लान है, तीसरी पंचवर्षीय योजना में इसकी स्थापना हुई थी। इसके बाद एक है वेदांता एल्यूमिनियम लिमिटेड, ये आपके झारसुगुड़ा लंजीगढ़ ओडिशा में है, उसमें मैप पर नहीं दिया था तो मैंने नहीं बोला, ओडिशा में ही है वेदांता एल्यूमिनियम लिमिटेड और इसका सहयोगी देश है जर्मनी। तो ये एक छोटा सा टॉपिक रहा एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम इंडस्ट्री का, जो आपको एग्जाम में पूछा जाता है। आइए देखते हैं थोड़ा सा कॉपर के बारे में है। कॉपर में देख लेते हैं कि Copper Industry में क्या-क्या है। अगर इतना हो जाएगा तो आज हम लोग दो ही इंडस्ट्री पढ़ेंगे, एक साथ सारे पढ़ा दूंगा तो सब उसी में गायब हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए एक एक दो दो लेके चल रहा हूँ ताकि आपको इंडस्ट्रीज़ तैयार हो जाएँ। जो चैप्टर आसानी से पढ़े जा सकते हैं उनको मैं बहुत जल्दी आधे घंटे एक घंटे में कवर कर देता हूँ। जिनमें फैक्ट होते हैं उनको सोचता हूँ छोटे छोटे पार्ट में रखूँगा, थोड़ा ही पढ़ेंगे, रिवाइज़ करेंगे तो याद रहेगा। पसंद आए तो लाइक करिएगा। तांबा उद्योग, Copper Industry जो है वो तांबा भारत का प्राचीनतम धात्विक उद्योग है। आप जानते रहे हैं कि लौह इस्पात और एल्यूमिनियम उद्योग के पश्चात भारत में तांबा उद्योग प्रमुख धात्विक उद्योग है, यानी कि तीसरे नंबर पर इसका आ गया। किंतु भारत तांबे की मांग के अनुरूप अपनी आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए चिली कहाँ है, दक्षिण अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील व जाम्बिया से आयात करता है। तो इसके जहाँ से आयात करता है उनके देशों के नाम भी हैं, प्रमुख इकाइयों के नाम हैं, वो आपको देखने हैं। यहाँ से एक आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं। ये रहा इसका पूरा। Hindustan copper limited, Hindustan copper limited का जो प्रगलन संयंत्र है कहाँ है? मलाजखंड मध्य प्रदेश, खेतड़ी, चांदमारी, झुंझुनू, दरीबा राजस्थान और घाटशिला झारखंड। अब आपको एक बात बता दें, जो तांबा का है इनकी जो प्रमुख खाने हैं ज़्यादातर आपको मध्य प्रदेश में मिलेंगी, राजस्थान में मिलेंगी और झारखंड में मिलेंगी। तीन ही स्टेट हैं। यहीं को दिखाने के लिए मैंने एक साथ में मैप रखा हुआ है ताकि आप कॉपर को देख सकें कि कॉपर जो प्रोडक्शन होता है, देखिए कॉपर माइंस का मैप है। कॉपर माइंस के मैप में आप देख पा रहे होंगे, बहुत क्लियर तो आपको इमेज नहीं दिख रही होगी क्योंकि थोड़ा सा जो पिक्चर है वो ब्लर ब्लर हो गई है, लेकिन आपको स्टेट समझ में आ रहा होगा कि जो मैक्सिमम माइंस हैं वो आपके राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और आपके झारखंड में। तो इन्हीं तीन में ही सारी माइन है। तो अब आपको याद होना चाहिए कि जो राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, झारखंड है, इनके अलावा मुझे कोई भी स्टेट टिक नहीं मारना है। अगर ऐसा याद रहेगा तो आपको सारी माइंस नहीं याद करने, खेतड़ी वगैरह, झुंझुनू है, इनको थोड़ा सा मैप पर देखेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो तीन स्टेट मेनली आपको याद रखने थे तांबा इकाइयों में। अब आप देखिए मलाजखंड मध्य प्रदेश में, खेतड़ी, चांदमारी, दरीबा राजस्थान में, खेतड़ी इसमें इंपॉर्टेंट है, घाटशिला झारखंड, हिंडाल्को इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड इसका दाहेज संयंत्र में है, स्टरलाइट इंडस्ट्रीज़ जो है इसका तूतुकुड़ी तमिलनाडु में है, वेदांता ग्रुप की कंपनी है, और झगाड़िया कॉपर कॉपर लिमिटेड इसका भरूच गुजरात में है। तो बहुत इसमें डेप्थ में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, मेनली इसके स्टेट को लेके, कॉपर प्रोडक्शन को लेके पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये रहा आपका तांबा का और एल्यूमिनियम का दोनों का। और इसके पिछले चैप्टर हम लोगों ने देख, देखा था लौह इस्पात का। इसके बाद सीसा को जोड़ते हुए जो सबसे इंपॉर्टेंट आएगा वो हमारा होगा टेक्सटाइल इंडस्ट्री।
तो अगला वीडियो जो आएगा हम लोग टेक्सटाइल इंडस्ट्री पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और उसको भी ऐसे मैप से समझने की कोशिश करेंगे और आपको याद कराने की कोशिश करेंगे, बाद में इस पर प्रैक्टिस सेट भी हल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.